मतवर्देश के चतर पुरक रसी उपज मंडी में अग्याद बदमासु द्वारा लूट का प्यास किया गया था जिसके बाद मंडी व्यापारियों ने प्रिशासन से सुरक्षा व्यवस्ता की मांग की है गौर्तलवे की सुबह बाबुलाल रायकबार अपने मालिक के घर से दुकान की चावी और करीब 80,000 रुपे लेकर दुकान आ रहा था तब ही मंडी गेट पर बेना नंबर की बाइक से पीचे से आए तीन नकाप पोस बदमासों ने उसे लोही की राट मार कर पैसे छोड़ाने का प्रियास किया इस दौरान में घायल हो गया था इसी दौरान सोर सुनकर सभी ब्यापारी बहां आ गए जिससे उसकी जान बज़ पाई इसके बाद सभी ब्यापारी ने खटा होकर मंडी परिसर में अपनी मांग रखी कि उनको सुरक्षा परदान की जाए और मंडी में आवारा पसों को भी आने से रोका जाए ब्यापारीों के साथ हो रही लगातार आपरादि कठवितियों का मुक्ष कारण है कि मंडी में आवारा तत्तों का जमापड़ा रहता है क्योकि करसी उपस मंडी के गेट पर गाड की तैनाती नहीं है किसान नहीं ब्यापारी लोग दे रहे हैं किसी मुनीम के साथ मंडी प्रांगर के बाहर कोई बारदा थी तो अभी ततकाल में मुझे एक गंटे के अंदर पता चला उन्होंने आविदन दिया है सुरक्षा वश्ता के सम्मंद में तो उसके सम्मंद में ठाने के लिए चिट्थी लगा रहा हूँ हमारे मुनीम के साथ सुवेरे साले दस बजे मंडी गेट के पचास फिट रोट साइड में तीन बाइक सबारों ने जो की मुह में पीले रंका या भगवाबस्तर बांदे हुए थे जिनकी बाइक में नमबर नहीं था नमबर प्लेट भी नहीं थी उसमें और लोगों ने मुनीम हमारे घर से करीब आया साले दस बजे तो बूब बैक भी लिये था पैसे का और आ रहा था तो तो तीनों में से किसी एक ने लोहे की राड उसको मारी सिर में मारना थी लेकिन उसको आभास हुआ तो उसने हाथ बला लिया तो हाथ की बज़े से उसके हाथ में चोटाई है सिर बच गया और इतने में केलास दलाल की जो दुकान है केलास साहु जी की उनकी दुकान पर केलास और लला इसानगर वाले चिलाई क्या हो गया तो वो बाइक सबालोग यहां से मंडी की बांडी के बगल से पीछे भाग गए और रात पैसे हैं तो रात के पैसे मिलते हैं हम लोग कहीं भी जाएं चाह गली में मार जाएं या कोई मार दे और दो परसेंट मुद्द करती है कहूं धाई परसेंट मुद्द करती है वे काट तीन परसेंट काट के देना है और रात के देन देते हैं न्यूज बीके के लिए छतर पॉर्ट से सोशिल सिभारे की रिपोर्ट